हाय एवरीवन, आप सभी की स्वागत करता हूं एक और नई वीडियो में न्यू एक जानकारी के साथ। सो, आप में से काफ़ी पेपर्स को एक प्रॉब्लम आ रहा है और क्या प्रॉब्लम आ रहा है, इस प्रॉब्लम का क्या सोल्यूशन है, इस वीडियो में आपको डिटेल्स में जानकारी देने वाला हूं। सो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। तो क्या प्रॉब्लम आ रहा है और इस प्रॉब्लम को देखने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है मैनेज ऑप्शन पर, नेक्स्ट क्लिक करेंगे मार्क एग्जिट पर। नेक्स्ट इंटरफेस कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर सिलेक्ट एम्प्लॉयमेंट देखने को मिल रहा है, तो सिलेक्ट ऑप्शन पर यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही यहाँ पर आपका मेंबर आईडी ओपन हो जाता है। यहाँ पर मेंबर आईडी को सिलेक्ट कर लेते हैं। सिलेक्ट करते ही यहाँ पर आपको रेड कलर में एक नोटिफिकेशन देखने को मिल रहा है। यहाँ पर आपको बता रहा है date of exit can only be updated after two months of last contribution made by the employer. तो प्रॉब्लम आपको देखने को मिल गया। तो ये प्रॉब्लम आपको देखने को मिल रहा है, दो मंथ की आपको प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले बता दूं आपको प्रॉब्लम क्यों आ रहा है। आप किसी भी कंपनी से एग्जिट हो जाते हैं, आप काम छोड़ देते हो, काम छोड़ने के साथ साथ आप अपना पीएफ अकाउंट में Date of Exit को डाल नहीं सकते हो कि काम छोड़ने के दो महीना कंप्लीट ना होने की वजह से ये आपको प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है। आपका पीएफ अकाउंट में Date of Exit डालने के लिए आपको दो महीना की वेट करना पड़ेगा। दो मंथ के बाद ही आप अपना पीएफ अकाउंट में Date of Exit को अपडेट कर सकते हैं या आप Date of Exit डाल सकते हैं, खुद से ही कर सकते हैं। और किस तरीके से आप अपना पीएफ अकाउंट में Date of Exit को अपडेट कर सकते हैं, इसका वीडियो आपको आई बटन में मिल जाएगा या वीडियो खत्म होते ही आपको डिस्प्ले पर देखने को मिल जाएगा या वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। तो आपको Date of Exit update करते टाइम जो प्रॉब्लम आ रहा है, इसीलिए आपको प्रॉब्लम आ रहा है क्योंकि आपने काम छोड़े हुए आपकी दो महीना कंप्लीट नहीं हुआ है। काम छोड़ने के साठ दिन के बाद ही आप Date of Exit को अपडेट कर सकते हैं। अगर साठ दिन के बाद भी आपका पीएफ अकाउंट में Date of Exit आप अपडेट नहीं कर पा रहे हो, इसके लिए आपको अपना एम्प्लॉयर की हेल्प लेना पड़ेगा। आपको उस टाइम एम्प्लॉयर की हेल्प लेना होता है कि जबकि आप किसी भी कंपनी में पंद्रह दिन या दस दिन काम करने के बाद छोड़ देते हो, तो उस टाइम दो महीने के बाद Date of Exit डालने के लिए ऑप्शन यहाँ पर आपको नहीं आता है क्योंकि आपका एम्प्लॉयर आपके कंट्रीब्यूशन जमा नहीं करते। इसके लिए आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिलता है। तो इसके लिए आपको अपना एम्प्लॉयर का हेल्प लेना है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि ये प्रॉब्लम आपको किस लिए मिल रहा है और इस प्रॉब्लम का आपको क्या समाधान है। इस वीडियो में आपको डिटेल्स में जानकारी मिल गया है। आई होप जानकारी आपको काफ़ी पसंद आया होगा। जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आपसे फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू एक अपडेट के साथ।